हालो मश्कार, नाम है सुनने लोग आप देख रहें कॉमर्स पॉइंट आज के वीडियो में डिसक्स करेंगे Need for advertisement Need for advertisement में simple से 6 point है 1 by 1 discuss करेंगे सबसे पहला point है information about new product Need for advertisement मतलब की एक company को जरुवत क्यों है advertisement करने की या फिर फाइदे क्या क्या है advertisement करने से company के लिए और customer के लिए भी क्या क्या फाइदे है उसमें पहला point क्या है information about new product अब customer जो है उनको नई product के information मिल जाती है advertisement के थूँ आप जब भी TV पर ad देखते हैं तो आपको क्या हो रहा है इस particular product या किसी भी particular product के बारे में सारे information पता लग रही है product कब launch होने वाला है, prices क्या है क्या उसके साथ discount मिल रहा है, क्या उसके साथ product free मिल रहा है, तो आपको information मिल जाती है किसी भी नए product की, किसकी help से advertisement की help से second point देखेंगे, information about newness in product अगर कोई भी product में changes कर रही है, company, innovate कर रही है company, उसमें fair बदल कर रही है उसमें कई product add कर रही है कई quantity में changes कर रहे है quality में changes कर रहे है, तो वो inform करने के लिए भी company advertisement की मदद लेती है और customer को क्या फाइदा है, कि आपको newness के बारे में पता लग जाता है हो सकता है, existing या पहले product में आपको वो चीज़े पसंद ना हो और company ने वो चीज़े add-on कर दी है आपके benefit के लिए तो उसके बारे में आपको पता लग जाएगा और आप वापिस से वो ही product खरीदने लग जाएंगे आगे देखेंगे search for new consumer अब existing जो हमारे consumer है जो की product आपका पहले से purchase कर रहे है उनके साथ-साथ advertisement जब आप करते हैं, company करती है तो नए customers भी उनके साथ जुड़ जाते हैं क्योंकि अगर आप एक ही add दिन में 20 बार देंगे तो पही chances बन जाएंगे ना कि नए से नए customer आपके साथ जुड़ते रहेंगे उस add को देखते रहेंगे और वैसे ही आपका customer base तयार हो जाएगा तो advertisement करने से फाइदा क्या हो रहा है company को की नए customer जुड रहे हैं और consumer को भी क्या फाइदा हो रहा है उनको options पता लग रहे हैं ये product ये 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 इतनी सारी company भी बना रही है तो customers के लिए option बढ़ जाएंगे और जो producer है manufacturer है उनको क्या फाइदा होगा उनके जो product है उनकी reach बढ़ जाएगी जादा से लोग उस product को purchase करेंगे आगे देखेंगे correct information about the product बिल्कुल ठीक है advertisement की help से एक company correct information बता पाती है हम local नहीं है हम branded है हमारी एकी branch ऐसे भी करके खूब एट देखेंगे आपने जापर company बताती कि हमारे logo में यही चीज़े देखर purchase करिएगा क्योंकि हमारी ये local product भी भी करें हमारे नाम से कई mislead भी कर रहे हैं आपको तो information correct information बताई जाती है हमारा product इस तारीक को ही launch होने वाला हमारे official website में भी visit कर सकते हैं तो ये सारी चीज़े आपको advertisement की मदद से ही देखने को मिलती है चाय से online हो, tv के थूँ हो, radio के थूँ हो या posters या hoarding के थूँ तो advertisement का ये फाइदा है कि आपको correct information मिलती है product के बारे में 5th point, help to the seller seller कौन person है, seller वो person है जो आपके goods को sale कर रहा है तो main चीज़ क्या है, एक retailer है उसको फाइदा क्या हो रहा है अगर वो जो product बेच रहा है और वो ही product का ad भी आ रहा है, tv पे तो chances बढ़ जाते है उसका product जादा से जादा customers खरी देंगे क्योंकि हमको अच्छा लगता है हम जो product यूज़ कर रहे हैं वो ही ad का अगर product दिखता है हमें tv पे, तो हमें अच्छा लगता है वो product हम जादा यूज़ करना चाहते हैं आगे देखिंगे information about changes in prices अगर company अपनी prices में फेर बदल करती है 45 का product को 40 या 38 कर देती है तो उसकी जानकारी वो advertisement के थूँ ही आप तक वो पहुचाते हैं तो information about changes in prices भी आपको advertisement के थूँ कमपनियां पहुचाती है और ये benefit है ये need है advertisement की तो ये simple से 6 point मैंने उमीद कर रहा हूँ आपको 5 minute के अंदर समझाने की कोशिश करी है बहुत easy point है पिछले वीडियो में हमने advantages और limitations देखी थी आज की वीडियो में हमने देखा need for advertisement अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आ गया हो पर किसी और interesting topic के साथ जब तक पढ़ते रहिए मेनत करते रहिए और आपका भी दिना आएगा Thank you so much